आज बनाएँगे Bread cheese Pocket. एक स्पेशल तरीके से बनाएँगे और खाने में बहुत टेस्टी होती है, बहुत अच्छी लगती है। सॉस के साथ खाइए या चटनी के साथ भी खा सकते हैं इसको। तो देखेंगे कैसे बनाते हैं। इसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, लास्ट में आपको पता लगेगी कैसे बनी है। तो सबसे पहले मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया, ऑयल में डाल दिए कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते के बाद डाल दिया मैंने ये प्याज, ओनियन कटा हुआ बारीक काट लिया था मैंने। इसको भून लेते हैं पहले, भूनेंगे इसको सॉफ्ट होने तक, चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे। तो देखिए लगभग हमारा ओनियन का ये कलर चेंज हो चुका है। तो बस यहीं पे हम डालेंगे और थोड़ी सी वेजेज। इसके लिए मैंने ली है ये शिमला मिर्च, एक शिमला मिर्च ले ली थी, मीडियम साइज की थी, इसको भी बारीक करके काट लिया मैंने। इनको भी थोड़ा सा हम भून लेंगे, ज़्यादा बहुत नहीं भूनेंगे क्योंकि हमें क्रंची टेस्ट चाहिए इसका, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं चाहिए। तो देखिए बस थोड़ा सा ही भूनेंगे, दो तीन सेकंड के लिए ही भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है। अब इसके लिए डाल देंगे, हमने ग्रेट करके टमाटर लिया था, एक टमाटर है मीडियम साइज का, और लिया मैंने स्पेशल चीज़, ये खीरा लिया था। तो खीरे के लिए एक अलग सा टेस्ट आया, बहुत शानदार लगा खाने के बाद ये। तो इसमें मैंने खीरा का यूज किया है। तो खीरे को डाल दिया, इसको भी थोड़ा सा हमने चला लिया और बाकी मसाले और डाल लेते हैं। तो थोड़ी सी डाल दी हमने स्पाइसी के लिए लाल मिर्च, और डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और डाल दिया हमने काली मिर्च का पाउडर, और डाल दिया ये पिज्ज़ा सीजनिंग जो आता है ना, मसाला आता है, उसको डाल दिया, और डाल दिया थोड़ा सा हमने स्पाइसी बनाने के लिए चाट मसाला। तो ये सारे मसाले यूज किए हैं और इनके बाद हमने ये भून लिया अच्छे से। अब डाल देंगे हम थोड़ा सा इसमें ब्लैक सो, सोया सॉस, और डालेंगे विनेगर थोड़ा सा, और इसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा हम पिज्ज़ा सॉस जो आती है ना, पिज्ज़ा टॉपिंग सॉस, उसको डाल दिया है। बहुत थोड़ी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, लगभग एक चम्मच के करीब डालेंगे। और इसके बाद डालेंगे हम थोड़ा सा tomato ketchup, tomato sauce. Sauce को थोड़ा सा हमने ज़्यादा डाल दिया, बच्चों को पसंद आती है तो थोड़ा सा ये क्वांटिटी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो इसमें ये सारी चीज़ें यूज कर ले, कर ली हैं। अब इनको थोड़ा सा और चला लेते हैं। चलाने के बाद अब आपको लग रहा है ना थोड़ा सा पानी पानी लग रहा है, तो इसके लिए थोड़ा सा वाइंडिंग आ जाए और उसके लिए मैं डालूँगी थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर। बस थोड़ा सा मैंने कॉर्नफ्लोर डाल लिया। इससे क्या है, हमारी बाइंडिंग अच्छी आ जाएगी ये मिक्सचर में।
तो अब जब हम पॉकेट बनाएँगे ना तो ये इधर उधर नहीं भागेंगे। तो देखिए अब ये हमारा तैयार है और इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा हम हरा धनिया कटा हुआ और इसको चलाते हुए ये हमारा मिक्सचर बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो गया है। बस हमें ऐसे ही मिक्सचर चाहिए था, बिल्कुल शानदार मिक्सचर बनके हमारा तैयार हुआ है। अब बनाएँगे हम, देखिए पॉकेट के लिए हमने ले लिया है ब्रेड और ब्रेड को हम निकालेंगे साइड से, जो साइड के किनारे हैं ना उनको निकाल देते हैं चाकू की मदद से काट के। देखिए चारों तरफ के मैंने ब्रेड के ये किनारे निकाल दिए हैं। अब इसको ब्रेड को क्या करेंगे, हम लेंगे बेलन और बेलन से इसको बेल लेंगे। बिल्कुल टाइट हाथ से बेलेंगे अच्छे से, ये मतलब एक रोटी की तरह हो जाए बिल्कुल, तब हमारी पॉकेट एकदम शानदार बनेगी, बहुत अच्छी बनेगी। तो अच्छे से बेल लेते हैं इसको। तो देखिए ब्रेड को हमने बेल लिया है। अब इसमें हम इसको पॉकेट को तैयार करेंगे। उसके लिए चीज़ी बनाने के लिए हमने चीज़ स्लाइस ली है, इसको हम खोल लेते हैं। इस स्लाइस के साथ हम इस चीज़ी पॉकेट को बना के तैयार करेंगे। तो स्लाइस ले लिया है हमने, खोल लिया। अब स्लाइस को हम इसी ब्रेड के पीस पर रख लेंगे। अब जो मिक्सचर बनाया था ना हमने, अब इसी के बीच में हम मिक्सचर को डालेंगे। तो इससे ये हमारा पॉकेट है, स्पाइसी भी बनेगी, चीज़ी भी बनेगी और खाने में बहुत शानदार लगेगी। तो देखिए हमने भर लिया। अब क्या करेंगे, साइडों में हम लगाएंगे जिससे ये चिपक जाए अच्छे से। तो उसके लिए हम पानी का यूज करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा हम पानी लगाएंगे चारों तरफ, तो जिससे हमारी ये पॉकेट खुलेंगी नहीं। तो देखिए पानी लगा लिया। अब इस तरह से हम इस पॉकेट को बंद कर देंगे, बिल्कुल बाहर नहीं आएगा मसाला। एकदम हाथ से दबाते हुए, प्रेस करते हुए इसके सभी किनारों को हम बंद कर देते हैं। अगर लग रहा है खुल रही है तो थोड़ा सा पानी और लगा लीजिए और वहाँ पे बंद कर दीजिए दबाते हुए। तो देखिए हमारी ये Bread Pocket बनके तैयार हो गई है। चीज़ा चीज़ Bread Pocket ये हमारी बनके तैयार हो गई है। इसी तरह से हम सारी पॉकेटों को या सारे लिफाफों को बना के तैयार कर लेते हैं।
तो देखिए, देखने में बहुत शानदार लग रही है। इस तरह से हमारे सभी पॉकेट ये बनके तैयार हो गई हैं। पॉकेट कहिए, लिफाफा कह लीजिए, तो ये हमारी बनके तैयार हो गई। अब ले लेते हैं हम कढ़ाई। कढ़ाई में बहुत हल्का ऑयल डाला है और अब न हम करेंगे इसमें फ्राई। लाइट फ्राई करनी है, डीप फ्राई नहीं करनी है, इसलिए हमने कम ऑयल लिया है। तो बस इनको चलाते हुए, पलटते हुए हम इनको फ्राई करेंगे। फ्राई भी हम हल्का ब्राउन होने तक करेंगे। तो यकीन मानिए फ्रेंड, ये पॉकेट खाने में बहुत शानदार लगती हैं एकदम, और हेल्दी भी हो गई क्योंकि हमने वेजेज डाली हैं इसमें। तो बच्चों के लिए आप चाहे डेली दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई नुकसान नहीं देंगी। तो देखिए एक तरफ सिक गई हैं तो इनको पलट लेते हैं। तो दोनों तरफ पलटते पलटते उलटते पलटते हम इनको सेक के तैयार करेंगे बिल्कुल। अगर फ्रेंड मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे ये टेस्ट और लोगों तक भी पहुंच जाए। और कमेंट में बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर ट्राई की है तो भी बताइएगा कि मैंने बनाई थी कैसी लगी। तो देखिए हमारी ये पॉकेट लगभग दूसरी तरफ भी सिक्के तैयार हो गए हैं। दूसरी तरफ भी हम पलट लेते हैं। देखिए हमारे बिल्कुल ब्राउन कलर आ गया है। मैंने एक बार पलट ली थी बीच में, तो अब देखिए पलट लेते हैं। बिल्कुल परफेक्ट हमारी होके सिकी है ये। देखने में कितनी अच्छी लग रही है ना, मुंह में पानी आ रहा है सेकते ही सेकते। तो अंदाज़ा लगा सकते हैं आप टेस्ट इनका कितना अच्छा रहा होगा। तो भाई हमें तो बहुत अच्छी लगी थी, मेरे बच्चों ने भी बहुत पसंद की थी। तो आप भी एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये चीज़ Bread Pocket या लिफाफा। अब हम इनको निकाल लेते हैं और निकाल लेते हैं और देखेंगे अब खाएंगे किसके साथ। सभी को निकाल लेते हैं। अब इनको कर लेते हैं सर्व। सर्व हम कर रहे हैं टमाटो केचप के साथ। आप चाहे चटनी भी ले सकते हैं किसी भी तरह की, जो आपको पसंद है। तो हमें तो टमाटो केचप के साथ अच्छी लगी थी, तो इसलिए मैंने टमाटो केचप के साथ इसको लिया है। तो बस सजा लेते हैं इस तरह से। तो झटपट से बना दीजिए ये cheese pizza, cheese bread pocket. खाने में बहुत शानदार लगती है। अगर मेहमान भी आ रहे हैं, इस समय छुट्टियां चल रही हैं, जून की छुट्टियां हैं, तो भाई कहते हैं ना नंद के बच्चे आते हैं, तो उनको एक स्पेशल चीज़ बना के दे सकते हैं आप। बच्चे भी खुश, बुआ भी खुश, सभी खुश हो जाते हैं और फूफा जी भी खुश हो जाएंगे। तो फ्रेंड मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ। Thank you.